Supreme Court में लगा दी है रोक कुछ रिट पिटिशन में जो की फाइल की गई है आपके Bombay High Court में, Rajasthan High Court में, Calcutta High Court में फिलाल के लिए इन हाँ यहाँ पर जो चार रिट पिटिशन दायर की गई है पेपर लिग के मामले से related इन पर रोक लगा दी गई है NTA का यह कहना है, NTA के तरफ से विक्रमनाथ जो है, इनका यह कहना था कि मामले को Supreme Court में भेज दिया जाए फिलाल के लिए भेजा तो नहीं गया पर स्टे के लिए नोटिस जारी कर दिया गया है कि High Court में इनके सुनवाई नहीं होगी अब पहले तो Supreme Court जो है, वो तो आना का नहीं कर रहा था क्योंकि वैसे भी High Court मामले को नहीं पटने से बचते हैं यह आया है पूरा आर्टिकल, तो नहीं करेंगे हम पर फिर विक्रमनाथ ने बोला कि लास्ट वीक ही डेली High Court से मामला Supreme Court में आया तो हम यह चाहते हैं कि यह जो चारो रिट पिटीशन्स हैं, जो कि NTA वर्सेस केशब पारिक, NTA वर्सेस श्रीयव अबनर जी, NTA वर्सेस तनमे चाटो पद्या, NTA वर्सेस निकिता यह जो चारो रिट पिटीशन्स हैं, इनको Supreme Court में भीजा जाए, फिलाल के लिए स्टे लगा दिया गया है, नोटिस जारी कर दिया गया है ऐसे ही, 20 जून को इसके साथ साथ बहुत सारी और भी रिट पेटीशन के किलाफ, जो कि related है NTA और या नीट्स में जो भी डिस्क्रिपेंसी हुई है, उनसे related, इन पर भी नोटिस जारी किया है, जिनकी सुनवाई है, जिनके decisions 8 जुलाई को आने वाले हैं तो फिलाल के लिए Supreme Court का ये stay है, इन चारो सुनवाई पे, जो कि High Court पे दैर की गई थी